नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। आज मैं आपको एक ऐसे घास के बारे में बताने जा रहा हूँ जिससे पश, दुधारू पशुओं को वर्ष भर हरे चारे की उपलब्धता बनी रहती है। दुधारू पशुओं के लिए एक बेहतरीन प्रोटीन का स्रोत हरा चारा वर्ष भर उपलब्ध रहता है। इसको एक बार लगाने के छः साल तक ये पैदावार देता रहता है। हम बात कर रहे हैं नैपियर घास की। तो आइए जानते हैं कि नैपियर घास को कैसे लगाया जाता है और कहाँ इसका बीज मिलता है, कब इसमें खाद देना पड़ता है और कब ये फसल तैयार होती है। तो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले अगले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। शुरू करते हैं। नैपियर घास लगाने से पहले सबसे पहले खेत तैयार किया जाता है, खेत की जुताई की जाती है, उसके बाद खेत में देशी खाद या फिर गोबर की खाद मिलाई जाती है। खाद मिलाने के बाद छोटी छोटी डोलियाँ या फिर मेड़ बनाई जाती है जिनके ऊपर इसके बीज की रोपाई की जाती है। बीज की रोपाई करते समय हमको ध्यान देना पड़ेगा कि बीज दो बीज के लगभग डेढ़ फीट की दूरी होनी चाहिए, क्योंकि एक ये पौधा जब बढ़ता है तो इसमें काफ़ी सारी कोपलें निकलती हैं, काफ़ी सारी कलियां निकलती हैं, तो पौधा जगह घेरता है, इसलिए दो बीजों के बीच में हमको गैप रखना है लगभग एक से डेढ़ फीट का। बीज की रोपाई के तुरंत बाद इसमें पानी देना पड़ता है। पानी देने के तीन से चार दिन बाद ये अंकुरित हो जाता है। अंकुरित हो जाता है उसके लगभग आठ से दस दिन बाद इसकी ऊंचाई लगभग चार से छः इंच हो जाती है और लगभग एक महीने बाद इसमें हमको यूरिया देना पड़ता है ताकि पौधे की अच्छी ग्रोथ हो, पौधे की जड़ मजबूत बने। यूरिया देने के बाद जैसे लगभग चार महीने में इसकी फसल तैयार हो जाती है। तैयार होने के बाद यह पहली कटाई के लिए तैयार है। इसके बाद ये प्रत्येक बीस दिन में एक कटाई देती है। इस तरीके से वर्ष भर हमको हरा चारा उपलब्ध रहता है और एक पशु के हरे चारे की आपूर्ति वर्ष भर होती रहती है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।